अपनी वीडियो को image sequence में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले ब्लेंडर को ओपन कर दो और यहाँ पर स्टार्टिंग स्क्रीन में ही तुम देख सकते हो यहाँ पर वीडियो एडिटिंग का ऑप्शन आ रहा है और इसके ऊपर तुम क्लिक कर दो। तो ऐसा करने से मैं वीडियो एडिटिंग टैब पर आ गया हूँ। यहाँ पर मैं अब सिंपली ऐड पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर मूवी पर क्लिक कर दूंगा और ये है वीडियो जिसे मैं image sequence में कन्वर्ट करना चाहता हूँ। इसे सिलेक्ट कर देता हूँ और ये ऐड मूवी स्ट्रिप, मैं इसे थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ। यहाँ पर तुम देख सकते हो हमारा जो इन पॉइंट है वो तो यहाँ पर है और जो आउट पॉइंट है वो काफी आगे चला गया है। तो इसमें सिंपली यहाँ से यहाँ तक कर देता हूँ। तो ये 100 फ्रेम का सीक्वेंस है। इसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पर रेंडर सेटिंग साइड में खुली हुई है, यहाँ पर आउटपुट मैं सेट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ, इसका नाम रख देता हूँ सीक्वेंस। तो इसे कर देता हूँ एक्सेप्ट। तो ये आउटपुट सेट हो गया है। इसके बाद फाइल फॉर्मेट को मैं सेट कर देता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे फाइल फॉर्मेट ऑप्शन है, तो मैं पीएनजी में सेट कर देता हूँ 16 बिट। और बस इतना सा ही काम है। इसके आगे तुम F12 press कर सकते हो या फिर सिंपली यहाँ रेंडर पर जाकर के रेंडर एनिमेशन पर क्लिक कर सकते हो और ये जो एनिमेशन है वो रेंडर होना स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पर मैं अगर अपने आउटपुट फोल्डर में चला जाऊँ तो तुम देख सकते हो ये सीक्वेंस में आ रहा है, image sequence में आ रहा है। image sequence को वीडियो में कैसे कन्वर्ट करते हैं यूजिंग दा विंची रिजॉल्व, उसके लिए ये वाली वीडियो देखो। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलूंगा जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। सायोनारा।